हलो एवरिवन वेलकम बैक तो माय यूट्यूब चैनल ब्रेकिंग दबारियर्स तो टोडेज वीडियो इस पेशल वीडियो आज की जो वीडियो है ये बनी है क्लास 10 और 12 के बोर्ड एक्जाम के कन्फूजन को दूर करने के लिए तो अगर आप भी कन्फूज्ड है इस बात को लेके के क्लास 10 के और 12 के CBSC के बोर्ड एक्जाम्स कब होंगे तो ये वीडियो आप शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें तो 1 एप्रिल 2020 को CBSC का एक सर्कुलर आया था और ये बात कई न्यूस चैनल के मादियम से CBSC सचीव अनुराग त्रिपाठी ने भी बताई थी के पूरे इंडिया में North East Delhi को छोड़ कर कहीं भी क्लास 10 का कोई भी CBSC बोर्ड एक्जाम अब कंड़क्ट नहीं कराया जाएगा North East Delhi में भी जो स्टूडेंट्स इन एक्जाम्स को अल्रेडी दे चुके हैं उनको दुबारा नहीं देना होगा North East Delhi के सिर्फ उन एरिया के स्टूडेंट्स जो उन दिनों law and order की disturbance की वज़े से paper नहीं दे पाए थे सिर्फ उन स्टूडेंट्स का re-exam होगा जिसका schedule आने वाले दो-तीन दिनों में CBSC launch करेगा अब इस schedule में जो exam की dates दी गई हैं वो सिर्फ उन स्टूडेंट्स के लिए हैं डेली में भी जो north east area में रहते हैं बाकी जो डेली के students exams दे चुके हैं उनको दुबारा exams नहीं देना बाकी पूरी country की बात करें तो CBSC कहीं भी class 10th के board exams conduct अब नहीं कराएगा अब बात करते हैं class 12th की तो हाँ class 12th के board exams conduct कराने की जरूर CBSC की एक सोच है क्योंके class 12th की जो CBSC mark sheet होती है वो काफी valuable है और कई सारे ऐसे colleges हैं जो आपकी percentage के हिसाब से आपको admission देते हैं जहां merit बनती है इसलिए CBSC का ऐसा सोचना है और विचार है के class 12th के 12 ऐसे important subjects जिनका अभी तक exam नहीं हुआ है इनका exam करवाएंगे इन 12 subjects में बहुत सारे important subjects हैं जैसे computer है humanities के subjects हैं commerce stream का एक subject है geography है और भी subjects हैं और इन 12 subjects को CBSC ने important subjects की category में रखा है और बोला है कि जैसे ही हालात सही होंगे lockdown से थोड़ा हमें relaxation मिलेगा तो हम एक schedule या फिर time table publish करेंगे जिसमें in class 12th के exams की dates होगी और इन dates के according exams conduct करवाए जाएंगे CBSC सचीव अनुराग त्रिपाटी के according ये schedule 13 से 15 दिन का होगा मतरब 13 से 15 दिन का ये scheme आएगी जिसके अंदर ये 12 के 12 subjects आपके exam conduct कराए जाएंगे तो जो भी class 12th के students है CBSC के वो relax ना हो और ये ना सोचें के अभी exam नहीं होंगे exam जरूर होंगे और आप उनकी तयारियों में लगे रहें result की चिंता ना करें ये मत सोचें के result लेट होगा college में admissions कैसे होंगे सीधी बात है कि इस समय जो ये lockdown की situation चल रही है ये सिर्फ आपके और मेरे लेना ही है पूरी दुनिया के लिए है तो पूरी दुनिया में ही exams और results का जो ये procedure है वो pending हो रहा है तो tension लेने की कोई जरूरत नहीं है सिर्फ अपनी पढ़ाई में लगे रहें और CVSC के आगे आने वाले देशों का इंतजार करें एक और important बात जो CVSC ने बताई है वो ये बताई है कि जो भी ये scheme आएगी उसमें 10 दिन का time दिया जाएगा यानि कि scheme जब भी launch करेंगे या scheme जब भी ये लोग publish करेंगे उस दिन से ले करके पहले exam के conduct होने के बीच में पूरे 10 दिन का gap होगा यानि कि ये अचानक से नहीं होगा scheme आने के बाद आपको 10 दिन का time मिलेगा जिसके बाद ये paper शुरू होंगे और अभी कल ही 5 में को हमारे union minister रमेश पोकरियाल निशानक ने भी webinar के थूरू online interaction किया students से और J.E.Mains और NEET के exams की dates बताई उन्होंने J.E.Mains का उन्होंने बताया है कि 18 जुलाई से लेके 23 जुलाई के वीच में होगा और NEET का exam 26 जुलाई 2020 को conduct कराया जाएगा तो हम मान सकते हैं कि इनी dates के आस पास ये 12th के exams या इन dates से थोड़ा सा पहले ये 12th के exams भी conduct करवाए जा सकते हैं तो इन सब बातों से आप एक idea लगा सकते हैं कि आप कब इन exams की उम्मीद कर सकते हैं इसके अलावा CBSC सचीव Mr. Anurag Priparty ने ये भी बोला है कि students को परिशान होने की और किसी भी तरह का mental pressure लेने की जरूरत नहीं है जो भी होगा वो सब की भलाई को देखते हुए होगा और जो भी होगा वो students के future को ध्यान में रख्ये किया जाएगा तो किसी भी बात की tension ना लें आप लोग और relaxed mind के साथ इस lockdown में अपनी creativity, अपने talent और अपनी education को बढ़ाते रहें अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को subscribe करें, like करें और bell icon को press करें ताकि मेरे इस चैनल पे आने वाली आगे सारी videos आप लोग को मिलती रहें So that's all for today, bye-bye